ओम हनुमते नमः। नमस्कार मित्रों, मैं अविरल त्रिवेदी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नेति। मित्रों, विशेष श्रृंखला के अंतर्गत आजकल हम विभिन्न तरीके के योगों के बारे में चर्चा कर रहे हैं, जो कि या तो मुहूर्त से संबंधित, तिथियों से संबंधित योग हैं या कुंडली में स्थित योग हैं, जो कि जातक को विशेष फल प्रदान करते हैं। उसी में एक नाम आता है अधियोग का। ज्योतिष शास्त्र के अनेक ग्रंथों में अधियोग की बात कही गई है। अधियोग को पापाधियोग और शुभाधियोग दो भागों में विभाजित किया गया है। इस योग में यदि जन्मकालीन चंद्रमा से बुध, बृहस्पति और शुक्र षष्ठम, सप्तम और अष्टम भाव में स्थित होने पर अधियोग की संरचना होती है। कुछ लोगों की मान्यता है कि चंद्रमा के स्थान पर यदि लग्न छठे, सातवें और आठवें भाव में शुभ ग्रह हो तो लग्नाधियोग बनता है। इसके अतिरिक्त छठे भाव में तीनों ग्रह हो अथवा सातवें या आठवें में या एक स्थान में एक और एक स्थान में दो या तीन भावों में एक एक ग्रह स्थित हो तो तथा बुध, बृहस्पति और शुक्र तीनों ग्रहों का षष्ठम, सप्तम और अष्टम भाव में रहना आवश्यक माना गया है। चंद्रमा अथवा लग्न से षष्ठ, सप्तम एवं अष्टम भाव में बृहस्पति, शुक्र और बुध होने से यह योग निर्मित होता है। अधियोग एक विलक्षण शुभ योग है जो समस्त प्रकार की लौकिक उपलब्धियां प्रदान करता है। मित्रों, हमारे वीडियो आपको कैसे लग रहे हैं? अगर अच्छे लग रहे हैं तो कृपया लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। नमस्कार।